तो फ्रेंड्स तो आज हम आपके बीच फिर से एक वीडियो लेकर आए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर पटना में प्रदर्शन के बाद क्या असर हुआ उस पर, उसके बारे में ज़रूर एक वीडियो बनाइए। तो आज हम आपके लिए फिर से एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें कि सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप हम देने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग सबसे फर्स्ट बात करने वाले हैं जो Bihar Amin 2021 का जो पोस्ट है वो सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट जो हम लोगों का टारगेट है कि रद्द नहीं होने देंगे। तो ये जी हाँ फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हैं, अगर मेहनत आप करेंगे तो ये पोस्ट कभी भी रद्द नहीं होने देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि पटना में प्रदर्शन के बाद क्या असर हुआ, तो इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे और सबसे बड़ी बात जानेंगे कि मंत्री क्या बोले इसमें और एलआरसी से क्या बातचीत हुई। अब सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट रद्द होगा या नहीं होगा, इस पे भी हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो जो भी नए हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि मेरा हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलती रहे। क्योंकि ये एकमात्र चैनल है जो आपको Bihar Amin से रिलेटेड छोटी-छोटी अपडेट दिलाती रहती है। तो देखिए, अब फर्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है वो पटना में प्रदर्शन के बाद क्या असर हुआ। तो चलिए पहले हम लोग उन सभी स्टूडेंट को धन्यवाद देना चाहते हैं जो वहाँ पटना गए और पटना जाके जहाँ तक हुआ अपना मेहनत किए। तो देखिए, उन सभी स्टूडेंट को हम लोग धन्यवाद देना चाहते हैं। और जो पटना में गए स्टूडेंट हैं वो थोड़ा सा कम स्टूडेंट गए हैं और कम से कम एक हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी बहुत असर इसका पड़ा है। इस वीडियो में हम लोग बताते हैं उसके बारे में सारी जानकारी। तो उससे पहले हम बताना चाहेंगे कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करके और जो भी अगर इससे रिलेटेड आपको जानकारी मिल रही है या जो आपको डाउट आ रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि सभी स्टूडेंट को पता चल पाए कि आगे हमें अब क्या करना है। और वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो देखिए ये सब है, इतने स्टूडेंट गए हैं। देखिए बहुत पहले हम लोग कमेंट के बारे में एक पढ़ते हैं। बच्चे कमेंट कर रहे थे कि छः लाख स्टूडेंट में पाँच हज़ार स्टूडेंट का एग्ज़ाम, एग्ज़ाम लिया हाई कोर्ट, हमें न्याय दो। चोर स्टूडेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, चोर स्टूडेंट मुर्दाबाद, सपोर्टर मुर्दाबाद। तो इनके लिए हम बताना चाहेंगे कि ये इनको कुछ जानकारी इनके पास है नहीं, कुछ भी बोल देते हैं। क्योंकि जनरल में आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो हम पे भेजे थे अपना मार्क्स, उनका जनरल में रैंक ही था छः हज़ार सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पे पाँच हज़ार ये बता रहे, छः हज़ार रैंक चल गया, उससे भी ज़्यादा रैंक हुआ होगा।
तो चलिए नीचे हम लोग जानते हैं सबसे पहले जो आप सब का आप सब का मेहनत में ये सफलता है कि आप सब के मेहनत में पप्पू यादव भी आए थे और उनका भी कहना है कि हम आपके साथ हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, उनका भी कहना है कि हम आपके साथ हैं। तो जो भी लोग स्टूडेंट लोग मेहनत कर रहे हैं तो इस मेहनत से पीछे नहीं हटना है और ऐसे ही मेहनत करते जाना है, क्योंकि अब पप्पू यादव साथ हैं, फिर और जितने भी मंत्री हैं वो भी साथ होंगे। तो अब हम लोग बात करने वाले हैं कि जो इस पोस्ट से रिलेटेड जो मंत्री हैं, ठीक है, राजस्व विभाग के, तो राम सूरत राय जी बोले कि हम लोग बात करते हैं इस, इससे रिलेटेड, बिहार अमीन से रिलेटेड हम लोग ज़रूर बात करेंगे और मेरा भी कोशिश रहेगा कि इस पोस्ट को हम लोग रद्द नहीं होने देंगे, क्योंकि जब जिस समय ये पोस्ट निकाला गया था उस समय साफ साफ नोटिफिकेशन में लिखा गया था कि ये ट्वेल्थ पास एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए, क्योंकि जो बिहार अमीन का जो कॉलेज होता है वो बिहार में नहीं है उतना, जिसके कारण से यहाँ पे बिहार अमीन वालों को ही इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, ये ज़रूरी नहीं था, इस ये लिखा हुआ था। और हम लोग पिछले वीडियो में इसका जो नोटिफिकेशन था पेपर में दिया हुआ वो भी हम लोग दिखा चुके हैं। तो इस कारण से इस पोस्ट को रद्द नहीं कर सकता था और यही बात राम सूरत राय जी भी बोले थे। और पप्पू यादव का भी कहना है कि बिहार में सरकारी अमीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिससे कि हम लोग क्या करते हैं, अगर प्राइवेट अमीन मंगाते हैं, सरकारी अमीन नहीं रहता है तो एक दिन का कम से कम तीन हज़ार रुपया ले लेता है। तो इस कारण से बिहार अमीन पोस्ट का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए रद्द नहीं किया जाए। और राम सूरत राय जी का भी यही कहना है कि इस पोस्ट को रद्द नहीं किया जाए, क्योंकि देखिए ये जो नोटिफिकेशन था वो पहले दिया हुआ था कि जो डिप्लोमा किए हुए या आईटी किए हुए जो भी स्टूडेंट थे उनसे ये बिहार अमीन का जो पोस्ट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आता था तो उनसे ये नहीं हो पाया, वो इस पोस्ट को अच्छे ढंग से काम नहीं कर पाए इस पोस्ट पे, जिस कारण से ये ट्वेल्थ पास स्टूडेंट के लिए निकाला गया और वो भी परमानेंट वैकेंसी ये था। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं पटना हाई कोर्ट की। तो देखिए पटना हाई कोर्ट के लिए बहुत बड़ी अपडेट खबर है, जो कि अच्छी खबर भी है। पटना हाई कोर्ट ने सेकेंड केस के लिए मंजूरी दे दी है, सेकेंड तारीख के लिए, ठीक है, जिसको हम लोग सेकेंड तारीख बोलते हैं। तो वो पटना हाई कोर्ट ने ये कह दिया है कि स्टूडेंट के लिए सेकेंड तारीख दिया जाएगा, उसमें स्टूडेंट आके इस बात पे आप अपना जो भी है एडवोकेट या जो भी जिनको भी रखते हैं स्टूडेंट के तरफ से, तो उनके यहाँ आप लोग अपनी बात रख सकते हैं। तो देखिए हम यही कहना चाहेंगे कि मेहनत लगातार करना है और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो कि पटना नहीं आ पाए थे तो नेक्स्ट जब भी डेट आएगा तो नेक्स्ट डेट जैसे ही आएगा तो हम लोग ज़रूर वीडियो बनाएँगे उस पर और किस टाइम में कहाँ जाना है, ठीक है? तो इस पर हम लोग वीडियो बनाएँगे तो आप सब तैयार रहिए क्योंकि इस बार कम से कम एक हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में जाना है, ठीक है? और नेक्स्ट आता है देखिए एलआरसी से क्या बातचीत हुई तो देखिए सबसे फ़र्स्ट है एलआरसी जो है वो अंदर जाने के लिए ही नहीं दे रहा था, वो बोल रहा था डी वाई एस पी से हमको पास बनाना है, उसके बाद ही हम अंदर जाने देंगे। तो बहुत सारे मेहनत के बाद दो स्टूडेंट अंदर गए हैं तो वो भी बात बोले कि इस पर हम लोग बहुत अच्छे से हाई कोर्ट से बात करते हैं, हाई कोर्ट और मंत्री सब लोग से बात करते हैं, उसके बाद हम भी अपना नोटिफिकेशन निकालेंगे आगे क्या करना है। तो यही थी स्टेप बाय स्टेप खबर। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और नेक्स्ट भी अगर इस पर कोई भी छोटी छोटी अपडेट आती है तो हम लोग ज़रूर लेकर आएंगे। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।